सुनभद्र जिले में दस लोगों की जगन्य हत्या के मामले में यूपी की राजनीती गरबा गई है कानून व्यवस्था कुलेकर विधान सभा में हंगामे के बाद कॉंग्रिस महासाच्यू प्रियंका गांधी आज यहां खायलों को देखने वारणसी पहुंची इसके बाद प्रियंका गांधी का काफिला सोन भद्र के लिए रवाना हो गया सोन भद्र में घटना स्थल पर जा रही प्रियंका गांधी को 25 किलोमीटर पीछे ही रोप दिया गया प्रियंका वहां धरने पर बैट गई बाद में फुलिस ने प्रियंका गामधी को हिरासत में ले लिया हिरासत में लेने के बाद प्रियंका गामधी को चुनार गेस्ट हाउस ले जाया गया इस दोरान कॉंग्रिस महासचिव ने कहा कि मुझे नहीं पता कि कहा लेकर जाया जा रहा है लेकिन वो जहां ले जाएंगे हम जाने को सयार हैं लेकिन हम छुकेंगे ने अलग कि चुनार गैस हाउस में प्रियंका गांदी फिर भरने पर बैठ गए और कहा कि जब तक उन्हें पीडित परिवारों से मिलने नहीं दिया जाता है तब तक वो वापस नहीं जाएं जब दाओवानोंने कुछ कहा उनको रोकने की कोशिश की तो एकदम से उनकी हत्या करनी शुरू कि दस लोगों की हत्या कि है प्रदेश की कानून व्यवस्था कहा है? थाजसे से पहले फोन किया था पुलिस को, तीन दिन पहले गाओ वाले गये थे कि ऐसा हो जाएगा, थाजसे के दौरान उलाए गया था, कोई मदद नहीं होई हो, अब मैं सिर्फ इतना कह रही हूं कि मैं पीरितों से मिलने जाएगा, मैंने कहा भी अगर 144 है मैं तीन लोगों लेके जाओं, उससे जादा में, मुझे सिर्फ उन से मिलना है, क्योंकि उनको ये असास होना चाहिए, कि उनके साथ कोई खड़ा है, कि वो अकेले नहीं है, इस दुख में, इस दर्ग में, चाहे वो कोई भी हो, जब मैं मिर्जापूर पहुंची, तो मुझे रोका गया कि आप मिर्जापूर नहीं जा सकते, तो मैंने कहा, क्यों नहीं जा सकती, कुछ ओडर दिखाईए, कोई धारा हो, कुछ होगा, मिर्जापूर में उस समय कोई धारा नहीं थी, सिर्फ सोन भद्र में 144 थी, उसको भी मैं कह रही थी, कि मैं उसका उलंधन नहीं करूँ, शांति प्रक्राइए, कोई और नहीं दिखाया, कोई एक्रि दिखाया, तो जब मैं जाने लगी तो फिर मुझे गिरफ्तार करके यहां ले आईगा, तो मैं यहां इंतजार करूँगी, लेकिन मेरी यह इच्छा है कि जब तक मैं उन पीड़तों से, उनके परिवारों से नहीं मिल प्रियंका गांधी को हिरासत में लिये जाने पर राहुल गांधी ने भी ट्विडर पर नाराज़गी जताई उन्होंने कहा कि यूपी के सोन भद्र में प्रियंका को गयर कानूनी तरीके से आरेस्ट करना विचलित करने वाला है। उधर मुख्यमंत्री योग्या दितिनाथ ने इस पूरे विवात के लिए कॉंग्रिस सरकार को जिम्मेवार ठेराया और कहा कि इस घटना की नीव 1955 में ही पढ़ गई थी जब कॉंग्रिस की सरकार थी। इस जमीन पर 1880 समुदाई के लोग खेती बारी करते थे। बाद में जमीन को किसी व्यक्ती के नाम 1989 में कर दिया गया था। हाला कि मुख्य मंत्री ने ये सुईकार किया कि अधिकारियों ने इस मामले में लापरवाही बरती। उन्होंने बताया के वारणसी जोन ADG पूरे प्रकरण की चार्च कर तस दिन में रिपोर्ट सौपेंगे। कार कि सास्किय भूमी को और गराम पंचयत की भूमी को किस तरीके से हड़पने का कारे किया है। ये एक गंभीर प्रकरण है और इस मामले में अपर मुख्य सचिव राजश्यों की अधिक्स्ता में एक तीन सदस्य कमीटी हम लोगों ने बनाई है। जिसमें प्रमुक सचिव स्रम और आयुक्त बिंद्यांचल मंडल मिरजापुर को इस कमीटी में रखा गया है कि ये 1955 से लेकर के अब तक कि राजश्यों से समंधित इन सभी प्रकरणों में कहां कहां पर किस किस अस्तर पर सिदिलता बरती गई है। इससे समंधित जांस दस दिन के अंदर सरकार को प्लब्द करवाएंगे और इसमें कोई व्यक्ति कितना भी बड़ा क्यों नो हो हम लोग उन सभी के खलाब कारवाई करेंगे जिन्होंने भी सासन की भूमी को अवैत तरीके से या फिर गलत तरीके से उसमें अविलेकों के स चेड़ चाड़ करके अपने नाम से करने का प्रियास किया उनके खलाब तो कारवाई इसके बाद होगी ही साथिसाथ इस मामले में ये प्रकार्ण 2017 के बाद से जब गराम प्रधान के नाम पर आया है तब से जो वहाँ पर वरसों से खेती करते चले आ रहे बनवासी थे इन लोगों ने जो उसका प्रतिफल या लगान था वो देना बंद कर दिया था उसके बाद गराम प्रधान और दोनों पक्सों के बीच में तमाम प्रकार के राजोसे समंदित और अपराधिक वाद दोनों के बीच में चले थे इन दोनों के बीच में चले वाद पर समय समय पर क्या कारवाई हुई और उसकी निस्पक्सता से उन वादों का निस्तारण किया गया की नहीं किया गया इसमें भी अगर कोई पक्सपाथ मुन भटना गटित हुई है इस मामले में अपर पुलिस महाने देशक वारानासी जौन को इन सभी प्रकरण को हम लोगों ने सौपा है कि वे इस प्रकरण की जाच करें और इस मामले में जो भी दोसी होंगे प्रारंब से ही राजसो के मामले को लेकर के अपर मुखे सची राजसो के दिक्सता में जो कमिटी गठित की है वो गठिती वो समिती उन सब के जम्मेदारियों को निर्धारित करेगी साथ साथ अपर पुलिस महाने दे सक वारानसी जोन इस बात में कि अपराधिक वादों में पुलिस की कारवाई कहां कहां सितिलता वरती गई और कहां कहां पे पक्सपात हुआ है इन सब प्रकरणों की जाच भी उनके द्वारा दस दिन के अंदर करते वे पूरी रिपोर्ट उनसे मांगी जाएगी और पक्स के द्वारा इन सब मामलों की अन सुनी करकर दी गई और उनके द्वारा सदन की कारवाई को बाधित करने का प्रियास किया गया इस पूरे प्रकनण के लिए 1955 और 1989 में भूमी समंधी जो भी ये गलत अभी लेखों में दर्ज करने या फिर गलत तरीके से कुछ लोगों के नाम पर चड़ाने की पूरी कारवाई उस समय कॉंग्रेस की सरकार उत्तर प्रदेश के अंदर थी और उस सरकार में किस प्रकार से भूमाफियाओं को और सास्की भूमी को या सारजिनिक भूमी को हड़पने के कारे कितने ब्रह दस्तर पर होते रहे उसका एक उधारण यह भी सामने आया है मुझे लगता है कि दस दिन के अंदर पूरी रिपोर्ट में वे सारे चेहरे वे निकाव होंगे जो इस घटना के सुतरधार और उसकी कड़ी के एक हिस्से माने जाएंगे प्रदेश सरकार इस पूरे प्रकरण की विस्तरी जाच करा रही है विधान सभा के अंदर जम करंगामा इससे पहले यूपी में बिगडी कानून विवस्था कुलेकर विपक्षी दलों ने विधान सभा के अंदर जम करंगामा किया समाजबादी पाइटी समेट अन्य दलों के नेता सदन के अंदर खड़े हो गए और नारेबाजी करने लगे विपक्षी सदन से विधानसवा अध्यक्ष फिर्दय नारायन डिक्षित के आसन तक पहुंच रहे हैं दरसल बुदवार को सुनभद्र के खोरावल थानाक्षित्र के मूर्तिया गाओं में जमीन कपदाने कुले कर फाइरिंग हुई गाओं के बाहरी इलाके में सेक्णों भीगा खेत हैं जिस पर कुछ लोग फुष्टैनी तौर पर खेती करते आ रहे हैं गाओं वालों के मुताबिक इस जमीन का एक बड़ा हिस्सा प्रधान के नाम पर है ग्राम प्रधान यगिदत्त ने एक आईयस अधिकारी से सौबीगा जमीन खरीदी थी यगिदत्त ने इस जमीन पर कब्जिक के लिए बड़ी संख्या में अपने साथियों के साथ जोतने की कोशिस की इस्थानिय ग्रामीडों ने इसका विरोध किया जिसके बाद ग्राम प्रधान पक्ष के लोगों ने काओं वालों पर ताबर तोड़ गोनिया चला दी जिसमें 10 लोगों की माउथ हो गई जबके 23 लोग घायल हो गए रॉंग टेक खड़े कर देने वाली ये वारदात हाल के सालों में उत्तर प्रदेश में हुई सब्चे जादे खून खराबे वाली खटना है ये कांड एक ऐसा कांड है जो सीदे सीदे उत्तर प्रदेश में कानून विवस्था की खुली चुनों की दे रहा है लेकिन अब इस पर जम कर सियासी रोटियां सेखने की कोशिश हो रही है पिरो रेपोर्ट प्राइम नियूद